यूपी टीवी न्यूज पर फरूखाबाद से अतिक्रमन अभियान से सम्मन दित बड़ी खबर लेकर एक बार फिर से हाजिर है खबर की सुरुआत करें से पहले आप सभी से एक निवेदन है यदि आपने अभी तक यूपी टीवी न्यूज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही यूपी टीवी न्यूज को सब्सक्राइब कर ले और घंटी बाला बटन दबा दें जिससे आपको खबरों के सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें अब देर न करते हुए खबर की सुरुआत करते हैं खबर फरुखाबाद के फतेगड से है जहां सनिवार को फतेगड में जेनबी रोड पर अतिक्रमन अभियान चलाया गया चार घंटे में ही पूरी जेनबी रोड का अतिक्रमन साफ कर दिया गया अभियान के दौरान कई रसूपदार लोगों के गगन चुम्डी भवन को हाथ तक नहीं लगाया गया लेकिन बुल्डोजर फर्ज खोद कर चला गया नगर मजिस्ट्रेट दीपाली भारगब ने नेतत्तु में अतिक्रमन अभियान जीनबी रोड पर चला है अधिकतर लोगों ने जिनकी कोई जुगार नहीं थी उन्होंने अपना भवन खुदी तोल लिया जो बच गया था उसे बुल्डोजर ने नहीं बक्सा बुल्डोजर भी चेहरे पहचान कर चला निरिच्छ भवन से लेकर रखा तिराहे तक आतिक्रमन हटाया गया दरसल जीनबी रोड पर लगभग 15 दिन पूर 25 करके चूना डाला गया था सभी को एक सप्ताहा का समय 25 में आये भवन तोलने के लिए दिया गया था जिसकी जुगार थी उसने अपने मकान को हाथ नहीं लगाया आपको बता दें सपा नेता सुबोध यादब ने अपना मकान खुदी तोल लिया JNB रोड पर एक सेवा निब्रत प्रसासनिक अधिकारी का आवाज गगन चुम्बी बना है जिसके सामने कई लोक निर्माल विवाग के करमचारी सुरक्षा कबच बनकर खड़े हो गए नगर मजिस्टेट जब उधर से गुजनी और 25 कराई तो फीता उनके गगन चुम्बी भवन में प्रवेश कर गया वैचिला प्रसासन से सेवा निब्रत हैं तो उन्हें दोबारा समय देना अनिवारे था जिसके चलते उन्हें खुदी अपना मकान तोड़ लेने के अनुमती दी गई इसके अलाबा और भी कई अन्यभवन छोड़ दिये गए इस दोरान नगर पालिकाईयो रविंद्र कुमार नगर मजिस्टेट दीपाली भारगव फरुखाबाद कोतवाल जेपी पाल समेत आला पुलिस प्रसासन मौके पर मौझूद रहा ब्यूरो रिपोर्ट यूपी टीवी निउज फरुखाबाद पालिकाईयो प्रसासन मौके प्रसासन मौके परुखाबाद